सो, मान लो आपका एक एग्जाम है कोई भी एक सब्जेक्ट का जिसमें 10 चैप्टर हैं टोटल उस सब्जेक्ट में, तो वो 10 चैप्टर में से ही आपको सारे सवाल पूछे जाएंगे, लेकिन आपने सिर्फ 9 चैप्टर की ही तैयारी की है एंड जो लास्ट व 10वां चैप्टर है उसको आपने छोड़ दिया है बिकॉज वो बहुत ही कम मार्क्स का आएगा एंड उसकी बिल्कुल उम्मीद नहीं है कि उसमें से कोई सवाल पूछा जाएगा। आपकी क्या सिचुएशन होगी अगर अगले दिन आप एग्जाम हॉल में बैठे एंड आपको मालूम पड़े कि सारे के सारे क्वेश्चंस उस 10वें चैप्टर से पूछे गए हैं, तो जो उस समय आपकी कंडीशन होगी वैसी ही आज सारे ट्रेडर्स की कंडीशन थी। सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज की एक और नई वीडियो में। वेल, आज हमने देखा एक बहुत ही ज्यादा अनएक्सपेक्टेड मूव मार्केट में। वेल, हम ये कल डिस्कस कर रहे थे एंड काफी लोग यही सोच रहे थे कि हो सकता है मार्केट थोड़ा होवर करे या मार्केट अब थोड़ा ऊपर की तरफ पुल बैक दिखाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ एंड जिस डायरेक्शन में मार्केट जा रही थी उसी डायरेक्शन में वापस से मार्केट गिरी एंड अभी ये थोड़ा वरी का कंसर्न हो सकता है। सो, अगर हम nifty की बात करें सो गैप डाउन खुली थी एंड 16,850 की रेंज में खुली थी। वहां से अगर हम देखेंगे तो वहां से कंटिन्यूसली ऊपर जा रही थी एंड हमें लग रहा था कि अब शायद एक टाइम है जब मार्केट एक अच्छा खासा पुल बैक दिखा सकता है ऊपर की तरफ एंड वैसा हुआ भी बिकॉज 17,000 तक nifty आई थी एंड वहां पे थोड़ा रेसिस्टेंस लिया एंड उसके बाद क्या होता है 17,000 से कंटिन्यूसली फॉल करती जाती है एंड 16,820 की रेंज में क्लोज कर देती है। सो 17,000 की रेंज से बेयर्स काफी ज्यादा एक्टिव हो जाते हैं एंड वहां से वो इतनी ज्यादा मार्केट नीचे ले आते हैं, अपने डे लो पे ले आते हैं एंड उसका रिजल्ट क्या होता है, उसका रिजल्ट ये होता है कि nifty जब एक सिचुएशन में वो थोड़ा पॉजिटिव चल रही थी, हमें लग रहा था कि शायद थोड़ा पॉजिटिव क्लोज होगी, उस सिचुएशन में अभी 150 पॉइंट्स नेगेटिव में क्लोज किया है जो ऑलमोस्ट आ जाता है 0.87%। और वहीं अगर हम banknifty की बात करें तो banknifty 38,000 की रेंज में खुला था, वहां से मॉर्निंग से ही थोड़ा चॉपी था banknifty एंड 38,000 की रेंज में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस दोनों ही दिखा रहा था। लेकिन उसके बाद क्या होता है, थोड़े टाइम बाद वेल ग्यारह इलेवन इलेवन थर्टी के आसपास 38,000 से बहुत अच्छे से वो निकाल देता है ऊपर की तरफ एंड 38,300 तक ऊपर की तरफ जाता है। लेकिन उसी समय nifty अपना 17,000 का रेसिस्टेंस ले रहा होता है, जिसकी वजह से banknifty भी अपना रेसिस्टेंस लेता है 38,3000 पे एंड वहां से कंटिन्यूसली फॉल करता जाता है। एंड अभी मैं आपको चार्ट में दिखाऊंगा कि कितनी ज्यादा स्टीप फॉल थी वो। एंड इसी सिचुएशन की वजह से हम हमेशा बोलते हैं कि मार्केट जब भी ऊपर जाती है वो स्टेयर से ऊपर जाती है, लेकिन नीचे हमेशा लिफ्ट से आती है, बिकॉज इतना ज्यादा हमने देखा है कि इतना ज्यादा नीचे की तरफ बहुत ज्यादा फॉल हुआ है and I am like really sure F I S ने काफी ज्यादा सेलिंग की होगी at the end of the day में। सो, चलिए अब सबसे पहले कल के इंपॉर्टेंट लेवल्स डिस्कस कर लेते हैं एंड उसके बाद फिर मेरी ट्रेड के बारे में भी डिस्कस कर लेंगे।
तो सबसे पहले nifty से स्टार्ट कर लेते हैं। वेल nifty देखेंगे तो इस रेंज में खुली थी जो 16880 की रेंज आ जाती है। एंड यहाँ से आप जो पहली 15 मिनट्स की कैंडल देखेंगे उसी में आपको लगेगा कि शायद अब थोड़ा बुलिश मूव आ सकती है मार्केट में। एंड उसकी अगली कैंडल, उसके बाद अगली कैंडल, फिर फोर्थ कैंडल, सारी की सारी कैंडल 10 बजे तक की ग्रीन बनी थी। एंड इसमें मुझे थोड़ी उम्मीद लग रही थी कि मार्केट शायद थोड़ा पुल बैक दिखा सकता है, जिसकी वजह से मार्केट अभी थोड़ा एटलीस्ट आज के दिन के लिए बुलिश क्लोज हो सकता है। लेकिन उसके बाद क्या होता है, ये 17,000 की जो रेंज है एग्जैक्टली इसी लेवल से मार्केट अपना रेसिस्टेंस लेती है। यहाँ से बेयर्स काफी ज्यादा एक्टिव हो जाते हैं, जिसकी वजह से कंटिन्यूसली बहुत ज्यादा शार्प रैली करती है। मैं एक बार आपको दिखाता हूँ। सो इस पॉइंट से ये डे लो तक 209 पॉइंट का 1.23% शार्प फॉल किया है, जो सिर्फ 12 बजे से आया है एंड सिर्फ 3 घंटे में आया है इतना बड़ा मतलब नीचे की तरफ मूव। सो ये अभी भी दर्शाता है कि बेयर्स अभी भी काफी ज्यादा एक्टिव हैं एंड वो बिल्कुल नहीं चाहते कि मार्केट ऊपर जाए। एंड जब भी मार्केट अपना हल्का सा भी पुल बैक कर रही है ऊपर की तरफ, बेयर्स फिर एक्टिव हो जाते हैं ऊपर के लेवल पे एंड वहां से कंटिन्यूसली फिर मार्केट गिर जाती है। सो, अभी अगर हम कल के इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में बात करें, सो ऊपर की तरफ 17,000 सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये रेंज है, ये जो आज का हाई है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट अब एक रेसिस्टेंस बन चुका है। उसके बाद हम देखेंगे तो 17,200 ये बहुत इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है, बिकॉज आप देखेंगे ना तो 17,000 से 17,200 अब ये मल्टीपल इसमें रेसिस्टेंस है एंड काफी इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस एक्ट करेंगे ये। एंड उसके बाद फिर हम सबको मालूम है जो 17,400 की रेंज है कितना इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है वो। एंड नीचे की तरफ देखेंगे तो 16,745 बहुत इंपॉर्टेंट अभी सपोर्ट है। एंड उसके बाद 16,450 की जो एक रेंज है वो एक काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है nifty के लिए। एंड अब मतलब ऐसी सिचुएशन हो रही है मार्केट में कि अभी कोई नहीं बता पाएगा कि मार्केट और कितना गिर सकती है। वेल पुल बैक तो आ रहा है मार्केट में, लेकिन वो पुल बैक सस्टेन नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से पुल बैक होता है एंड मार्केट और ज्यादा गिर जाती है। सो अभी बॉटम तो इसका बताना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। एंड लेट्स सी क्या होता है एंड लेट्स होप कि everything goes in our favour. और चलिए इसका एक बार ओ एनालिसिस भी देख लेते हैं। सो, अब इसमें सबसे ज्यादा जो कॉल राइटिंग हुई है वो 17,000 की हुई है एंड I am sure 17,000 की हुई होगी, बिकॉज हमने चार्ट में जो देखा है 17,000 का जो रेंज है वहां से कंटिन्यूसली वहां से शार्प फॉल आई है, तो इसलिए 17,000 पे काफी ज्यादा कॉल बेचे गए होंगे। एंड वहीं अगर पुट राइटिंग की बात करें तो 16,500 पे है जो सबसे ज्यादा पुट राइटिंग है, लेकिन अभी मार्केट का सिनेरियो देख के अभी थोड़ा सेफ तो लग, ये एटलीस्ट नहीं लग रहा है, लेकिन सिर्फ एक ही दिन है एक्सपायरी में एंड विल सी क्या होता है इसमें। और चलिए एक बार banknifty भी देख लेते हैं।
सो banknifty देखेंगे तो ऐसा ही कुछ सीन था जहाँ पे थर्टी एट थ्री हंड्रेड की रेंज से ये कंटिन्यूसली फॉल किया है। एंड इसमें अब हम देखेंगे तो ऊपर की तरफ थर्टी एट थाउजेंड एक इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस बन सकता है, बिकॉज थर्टी एट थाउजेंड जो मेजर एक सपोर्ट था एंड हमें लग रहा था कि शायद वो एटलीस्ट नहीं टूटेगा, वो अब टूट चुका है एंड अब थोड़ा इसमें वरी का कंसर्न लग रहा है मेरे को। सो थर्टी एट थाउजेंड इसमें पहले एक रेसिस्टेंस हो सकता है, उसके बाद फिर थर्टी एट फाइव हंड्रेड एक बहुत इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है banknifty के लिए। और नीचे की तरफ देखेंगे सो अभी थर्टी एट, अ, टू फिफ्टी की जो रेंज है, जो हमने पहले भी डिस्कस की थी, टू फिफ्टी थ्री हंड्रेड की रेंज, ये काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट एक्ट करेगा। एंड उसके बाद थर्टी सेवन थाउजेंड एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट एक्ट कर सकता है, बिकॉज एक साइकोलॉजिकल नंबर भी हो जाता है। एंड उसके बाद थर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड है जो अभी थोड़ा दूर है एंड अभी तो मुझे नहीं लग रहा कि वो लेवल आ सकता है अभी banknifty में, एटलीस्ट कुछ trading सेशंस के लिए। और चलिए एक बार banknifty का भी ओआई एनालिसिस देख लेते हैं। सो, इसमें जो सबसे ज्यादा कॉल राइटिंग है वो फोर्टी थाउजेंड की हुई है एंड उसके बाद हम देखेंगे तो थर्टी नाइन थाउजेंड की सबसे ज्यादा कॉल राइटिंग हुई है banknifty में। और वहीं अगर हम पुट राइटिंग की तरफ देखेंगे तो एट द मनी पे ही सबसे ज्यादा है, आई थिंक ये थर्टी सेवन नाइन हंड्रेड की है, तो इस पे ज्यादा, इस पे भी सबसे ज्यादा पुट राइटिंग हुई है। एंड अब इसमें देखेंगे कैसा जाता है एंड क्या होता है। और चलिए एक बार मैं अपनी ट्रेड भी डिस्कस कर लेते हैं। सो, ये मेरी पोजीशन है, इसको एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। सो, रिफ्रेश करके देखेंगे तो सेवन सिक्स सेवन एट आज पॉजिटिव में क्लोज किया है। वेल ऑर्डर बुक में दिखाऊं, सो, uh, मैंने मॉर्निंग में ट्रेड ले ली थी, uh, लेकिन क्या हुआ था कि कुछ इमरजेंसी सिचुएशन हो गई थी, uh, और वो अनअवॉइडेबल सिचुएशन थी, uh, जिसकी वजह से मुझे टेन थर्टी पे ही अपनी सारी पोजीशन काटनी पड़ी थी। एंड बिकॉज मैं वापस से आ नहीं सकता था, मैं मॉनिटर नहीं कर सकता था, तो इसकी वजह से मैंने अपनी पोजीशन काट दी थी। लेकिन अ, अगर मैं at the end of the day देखता हूँ तो मुझे लगता है कि ठीक ही हुआ कि मैंने अपनी पोजीशन काट दी, बिकॉज अगर मैं अपनी पोजीशन ना काटता तो भी प्रॉफिट तो हो जाता, लेकिन इतना ज्यादा मुझे प्रॉफिट ना होता, बिकॉज हमने चार्ट में देखा ही है। क्योंकि आ, मैं अगर आपको दिखाऊं, आ, सो ये मैंने टू टू नॉट टू पे मैंने एग्जिट किया है, जो मेरा पुट ऑप्शन है। लेकिन उसके बाद जैसा आप देख सकते हैं मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर गई थी। सो एक पॉइंट ऑफ टाइम पे मैंने देखा था ये जो दो सौ दो रुपए का था premium, ये एक सौ बारह रुपए का भी हो गया था। एंड उस समय मुझे लग रहा था कि शायद मैं थोड़ा मार्केट में रहता तो मैं अच्छा प्रॉफिट कमा लेता, लेकिन जो मेरा एग्जिट क्राइटेरिया है उसके हिसाब से अगर मैंने देखा तो ये टू फिफ्टी पे एग्जिट हुआ है, तो उस हिसाब से देखेंगे तो ठीक ही हुआ है, बिकॉज अगर मैं मतलब एंड तक स्टे करता देन थोड़ा इसमें जो प्रॉफिट है वो थोड़ा कम हो जाता। So that's it for today guys, ये था nifty और banknifty का एनालिसिस। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपने क्या ट्रेड किया एंड कैसा रहा आपका पूरा दिन। सो यही था आज के लिए, let's meet in the next video then.